अस्सलाम वालेकुम, hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ साइमा और आप सबको अपने चैनल पर welcome कहती हूँ। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? दुआएं आप बिल्कुल ठीक ठाक हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो चलें जी, आज एक इंटरेस्टिंग सा व्लॉग शुरू करते हैं। फुल डे का व्लॉग शेयर करूँगी। यहाँ पर सुबह सुबह ही आशा का पार्सल आना था और वो रात में ही डिलीवर हो जाना था, लेकिन डेफिनेटली वेदर ख़राब है तो सम टाइम क्या होता है कि डिलीवरी रात में नहीं लेट होती, तो सुबह सुबह ही आ गया था क्योंकि ट्रैकिंग में आ रहा था कि आज ही रिसीव होगा। तो आशा ने यहाँ पर अपने लिए Water Bottle मंगवाई है। ये बहुत शौकीन है इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों की। तो यहाँ पर जो Water Bottle मंगवाई है उन्होंने, मैं दिखाती हूँ आपको, मुझे दिखा रही थी तो मैंने कहा चले मैं अपने अपने यूट्यूब फैमिली के लिए भी शेयर करूँ, कितनी खूबसूरत है। तो ये दी इस तरह Water Bottle है और इसमें वार्म वाटर जो था वो वार्म रहता है और ठंडा पानी ठंडा रहता है। तो एक्चुअली में एक तरह का थर्मोस भी है और साथ में Water Bottle के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आशा ने क्यों ख़रीदा, ये उसको कलर की वजह से ख़रीदा और साथ इसकी जो की चेन आई है ना, ये इसको बहुत पसंद थी। तो मैं भी इन छोटी छोटी जो बच्चों की ख्वाहिशें होती हैं इनको मैं जो होता ना इग्नोर नहीं करती हूँ। मैं कहती हूँ ठीक है बच्चे, हम लोग भी अपनी छोटी एज में ये सब कुछ करते ही थे कि छोटी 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 चीज़ें हमें कलरफुल प्यारी लगती थी तो हमारे पेरेंट्स भी हमें अलाउ करते थे और हम ले लेते थे। तो खैर यहाँ पर Water Bottle आयशा ने यूज़ किया, धोई है इन्होंने अच्छे से इसको, जैसे ही आई इन्होंने अच्छे से धोया वार्म वाटर के साथ। लेकिन ये था कि फिर जब इसने यूज़ किया तो कह रही मम्मा इसमें से फिर भी हल्की हल्की सी स्मेल आ रही है। तो मैंने कहा बेटा कि आपने सही तरह नहीं धोई होगी। लेकिन फिर मैंने भी जब वॉश की उसके बाद भी इसके अंदर एक जो एक अजीब सी स्मेल थी और जिस तरह के वो जा नहीं रही थी। तो फिर खैर मैंने क्या किया कि उसका की स्मेल ख़त्म करने के लिए मैंने भी ये टोटका था, मैंने भी देखा था कहीं पे, मैंने कहा चले मैं भी इसको यूज़ करके देखती हूँ। तो मैंने कहा यूट्यूब फैमिली से भी शेयर कर देती हूँ कि आपके साथ भी ये, हालांकि ब्रांड न्यू बॉटल है लेकिन फिर भी स्मेल आ रही है। तो इसके अंदर क्या किया आपने बॉइलिंग वाटर डालना है, चूल्हे पे गर्म करके पानी डालें और साथ इसके अंदर मैंने दो लेमन के स्लाइस डाल दिए हैं, थोड़ा सा डिश सोप डालना है और अच्छे वाला डिश सोप डालना है। ढकने को मैंने लैदा से ही पानी में सोक किया, इसमें भी बॉइलिंग वाटर डाला है, लेमन का एक स्लाइस डाला है और इसको फिर मैंने ना तकरीबन दो तीन घंटे के लिए पड़ा रहने दिया था। उससे क्या हुआ कि यकीन करें वाकई बड़ा अच्छा ये टोटका था। पहले भी हमने गर्म पानी से इसको दो तीन दफ़ा धोया है, सोप से धोया है, लेकिन एक्चुअली में क्या हुआ कि लगता है कि लेमन की वजह से ना इसके अंदर जो स्मेल थी ना आ रही वो ख़त्म हो गई थी। हालांकि प्लास्टिक की बॉटल हो ना तो पानी में स्मेल आती है बॉटल में, लेकिन ये स्टेनलेस स्टील का था फिर भी इसमें आ रही थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह करने के बाद ये इसमें से स्मेल चली गई। तो आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है जी वेदर के मुताबिक विंटर की रेसिपी है ये, और ये विंटर में ही मज़ेदार लगती है। Fish Curry हम बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने फ़िश जो है ना वो मैं ले रही हूँ तकरीबन जो है ना वो सिरे और कंडे हैं, मतलब सर और उसकी पूंछलों का सालन हम रेडी करेंगे, क्योंकि उसको जब हम मैरिनेट करते हैं ना तो उसका इतना कोई ख़ास मतलब उसमें से निकलता कुछ नहीं है। तो अगर आप उसका हम शोरबा बना लें तो फुल ऑफ एनर्जी है डेफिनेटली, और फ़ायदा भी उसका बहुत है और आपको सारे फ्लेवर्स मिल जाते हैं। तो एक तरह का सूप आप इंजॉय कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने जो है ना आधी प्याली ऑयल ली है, उससे भी थोड़ा कम होगा तो एक बड़े साइज़ का प्याज और तकरीबन सात क्लोव गार्लिक के मैंने डाले हैं इसके अंदर। ऑयल में हमने इसको हल्का सा जो है ना कलर इसको देना है, लाइट ब्राउन सा हम इसको कलर देंगे। दो टमाटर हम ऐड करेंगे और इसके अंदर तकरीबन वन टेबल स्पून हमने इसके अंदर अदरक ऐड करनी है। तो ग्राइंडर में डालकर हम इसकी पेस्ट बनाएंगे। डेफिनेटली जब आप शोरबा रेडी करते हैं तो उसकी पेस्ट बनाकर डालना ज़्यादा बेटर है। अच्छा, जो सिरे और कंडे हैं ना, ये तकरीबन मेरे पास सर जो फ़िश के होंगे वो तीन होंगे और उसकी जो टेल है वो भी तीन ही है। लेकिन हमारे यहाँ पर क्या है कि फ़िश को ये सेंटर में से कट कर देते हैं तो सर जो है ना काफ़ी ज़्यादा बन गए, दो छः सर बन गए होंगे उसके, क्योंकि फ़िश के सर को उन्होंने सेंटर से हाफ कट किया है। शोरबा जो हम रेडी कर रहे हैं ये हम बहुत पतला शोरबा बनाएंगे, जिससे कि ये फ़िश का जो टेस्ट है ना वो फुल हमारे शोरबे में आएगा। लाइट सा शोरबा हम रेडी कर रहे हैं। तो सबसे पहले ऑयल के अंदर हम डालेंगे मेथी दाना, या आपने वन फोर्थ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, हाफ टी स्पून भी डाल सकते हैं आप यहाँ पर, जितनी फ़िश है उसके मुताबिक आप डालेंगे। जब हल्का सा ये करकराएगा, ऑयल में खुशबू आएगी, तो हमने जो पेस्ट बना कर रखी थी प्याज, लहसुन, अदरक और टमाटर की, वो हम अपने ऑयल में ऐड कर देंगे। कुछ बेसिक से मसाले इसके अंदर जाएंगे। दो मसाले जो इसके इस शोरबे को ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देंगे वो मैं साथ साथ बताती जाऊंगी आपको। एक तो हमने मेथी दाना डाल दिया और एक और मसाला हम ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून पेपरिका पाउडर, ये सिर्फ कलर के लिए होता है। फिर इसमें हमने हाफ़ टी स्पून ही हल्दी ऐड करनी है। इसके अंदर हम रेड कश्मीरी लाल मिर्च जो होती है, सही मिर्चें, वो डालेंगे, वो भी हाफ़ टी स्पून डालेंगे। और इसके बाद इसमें हमने नमक ऐड नहीं करना, नमक हम सबसे एंड पे ऐड करेंगे। मसाले के अंदर हमने ज़ीरा ऐड करना है, तकरीबन एट वन टीस्पून ऐड करिएगा आप इसके अंदर। फिर हम इसके अंदर डालेंगे सूखा धनिया पाउडर, भुना और पिसा हुआ, वो भी हमने हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है। बस यही सब मसाले डालेंगे इसके अंदर। फ़िलहाल इसको हम भूनेंगे इतना कि जो मसाला है हमारा अच्छे से भुन जाए और ऑयल जो है ना जो हमने जो डाला है वो सेपरेट हो जाएगा। बुनाई जो है ना इसकी, इसका मैटर करती है बुनाई बहुत अच्छे से पहले से मसाले को आपने कर लेनी है, क्योंकि फ़िश को जब डाल लेंगे तो इतना ज़्यादा हमने इसको कुक नहीं करना होता। फिर हम इसके अंदर डालेंगे तकरीबन फोर टेबल स्पून दही, अच्छे से फेंट लीजिएगा और इसके अंदर हम अपने मसाले में इसको मिक्स कर कर तो then हम इसको इतना पकाएंगे कि दही का भी अच्छे से मसाला बन जाए और ऑयल जो है ना सेपरेट हो जाए। Fish curry का ये जो सालन है ना बहुत टेस्टी तैयार होता है, राइस के साथ, रोटी के साथ, नान, जिसके साथ भी आप इसको खाना चाहें ना इंजॉय कर सकते हैं। अच्छा, मैं जब अपने ससुराल ससुराल आई ना शादी के बाद, तो मेरे ससुराल में ये बहुत शौक़ से बनता था और मेरी मम्मा की तरफ ये कोई भी हम लोग बच्चियाँ थी तो हम लोग शौक़ से शोरबा जो है ना नहीं खाते थे। तो ससुराल में आकर मैंने पहली दफ़ा अपने ये ट्राई किया था और वहीं पर मैंने ये बनाना सीखा था। तो खैर यहाँ पर जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो हम इसके अंदर जो फ़िश का जो भी फ़िश का पार्ट आप यूज़ कर रहे हैं, आप सही फ़िश मतलब प्रॉपर फ़िश भी पका सकते हैं। मैं तो इसमें आ, सर और उसकी टेल बना रही हूँ। तो आपके फ़िश के जो भी फ़िश के पीसेस हैं आपने डालने हैं तो उसके बाद आपने आ, बहुत ज़्यादा चमचा नहीं चलाना है इसको, बस इतना भूनना है तीन से चार मिनट आपने इसको हल्के हाथों से चमचे के साथ अगर भूनना चाहें तो भून सकते हैं, ना तो आप इस तरह जो है ना स्पैचुला जितना कम हो उतना ही कम यूज़ करें इसके अंदर। तो जी मैंने यहाँ पर जो है ना दो या तीन मिनट कच्ची कच्ची जब फ़िश थी तब भी मैंने इसको अच्छे से भून लिया है, इतना कि बस जी मसाला सारा अच्छे से लग गया है सारी फ़िश को। फिर इसके अंदर मैंने डाला है हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद हम इसके अंदर पानी उतना ऐड कर देंगे जितनी हमने कड़ी रेडी करनी है अपनी, जितना हमने शोरबा बनाना है। तो मेरे मैं जो बना रही हूँ थोड़ा सा मतलब ना बहुत गाढ़ा तो ना बहुत ज़्यादा पतला, मुनासिब डाल रही हूँ। अभी मैंने पानी इतना डाल दिया कि इसने अभी मज़ीद जो है ना दस मिनट तो पकेगी ये। दस मिनट में ये पूरी तरह गल जाएगी, बल्कि इससे पहले भी गल सकती है। तो बस खैर मैंने इसको एक बॉयल आने का वेट करना है और फिर हम इसको लो फ्लेम पर तकरीबन दस मिनट के टोटल मैं दस मिनट के लिए इसको पकाऊंगी। और सॉल्ट मैंने सबसे एंड पे इसमें ऐड किया, थोड़ा सा भी अभी डाला है क्योंकि फ़िश को भी जब हम मसाला शुरू में लगाते हैं सॉल्ट लगा के ही फिर ही धोते हैं तो उसमें सॉल्ट थोड़ा आ जाता है। तो मैंने थोड़ा सॉल्ट ऐड किया है और थोड़ा सा जो है ना मैं टेस्ट कर लूँगी जब शोरबा अच्छे से पक जाएगा, उसमें ज़रूरत होगी तो मैं डाल दूँगी। गरम मसाला पाउडर एंड पे डालेंगे और सबसे लास्ट में डालेंगे हरा धनिया बारीक बारीक चॉप करके। तो माशाल्लाह से बहुत ही खुशबू इतनी अच्छी इसकी आ रही, इतना खुशबू से अंदाज़ा हो जाता है कि जी आपकी जो है फ़िश ना रेडी है। अजवाइन ने इसका जो फ्लेवर है ना ये टोटली चेंज करती है, आपने बिल्कुल इसी तरीके से बनाना है। और अगर आपको बीपी वगैरह का कोई इशू है तो अजवाइन थोड़ी कम डालें, लेकिन डालें ज़रूर, इससे शोरबा बहुत टेस्टी रेडी होता है। तो आज मैंने अपने हस्बैंड और देवर के लिए बस सालन बनाया है, मेरी बच्चियाँ भी ये शोरबा वगैरह नहीं लाइक करती फ़िश का, तो मैंने उनके लिए जो है ना फ़िश फ्राई करूँगी जो मैंने मैरिनेट करके रखी हुई थी। तो मज़ेदार सी फ़िश करी तैयार है। अब मैं पूछ लूँगी अपने हस्बैंड से, देवर से कि उनको इसके साथ क्या चाहिए। अगर राइस चाहिए होंगे तो मैं राइस वाइट प्लेन राइस बना दूँगी। तो देखें जी वेदर आज का दिखाती हूँ आपको, वही एज यूजुअल रात पूरी स्नो पड़ती रही है, आज सुबह के टाइम रुक गई है, लेकिन यह कि टेम्परेचर जो है ना थोड़ा सा इस वक्त लेस है, कभी अचानक से जो होता है ना वो बढ़ जाता है, अचानक से कम हो जाता है। तो बस ये कि आज बच्चों का जो है ना एग्ज़ाम भी था, बच्चे एग्ज़ाम देने भी गए हुए हैं, बच्चों के जो है सेमेस्टर एंड हो रहे हैं तो एग्ज़ाम भी स्टार्ट हुए हुए हैं।
जब मैं अपनी Fish Curry बना रही थी तो सबसे लास्ट रह गया था गरम मसाला पाउडर, आखिरी स्पून था जो मैंने अपना डाल दिया था। काफ़ी दिन से मैं सोच रही थी कि मैं जो है ना गरम मसाला पीसूँ, तो मैं एक्चुअली मैं गर, गरम मसाला घर में ही पीसती हूँ शुरू से ही। जो भी मसाले पीसने वाले होते हैं वो मैं आ, हमेशा ख़ुद पीसती हूँ। मुझे पिसे पसाए मसाले बिल्कुल नहीं पसंद है। मुझे लगता है कि पता नहीं उन्होंने क्या डाला है, चाहे वह इलायची पाउडर हो, चाहे काली मिर्चों का पाउडर हो, गरम मसाला, सूखा धनिया, ज़ीरा, एवरीथिंग बाज़ार से मिल जाता है पिसा हुआ, लेकिन मैं ख़ुद ही पीसती हूँ। तो यहाँ पर मैंने पैकेट मंगवा के रखा हुआ था गरम मसाले का और साथ में बाकी सारे स्पाइसेस भी मंगवाए हुए थे जो जो मैंने इसमें ऐड करने हैं। तो ये मैंने क्लीन कर लिया था कल, इसमें कुछ निकलता तो नहीं, लेकिन फिर भी मैं अपनी तसल्ली के लिए जो है ना ये क्लीन कर लेती हूँ। तो बस इसको थोड़ा टाइम बहुत लगता है क्योंकि मैं एक दफ़ा में ही सारा गरम मसाला पीस कर रखती हूँ, फिर मेरा काफ़ी टाइम निकल जाता है। तो अभी भी मैं बस थोड़ी सी लापरवाही करती, कल भी मेरे को टाइम नहीं मिला था, तो मैंने कहा आज तो हर हाल में मुझे इसको पीसना ही है क्योंकि गरम मसाले की लास्ट जो चम्मच थी ना वो भी यूज़ हो गई थी। तो बस सबसे पहले तो क्या है कि मैं इसको डालती हूँ फूड प्रोसेसर में, क्योंकि ये बहुत बड़े पीसेस हैं, आप देख रहे हैं कड़ी पत्ता के, दालचीनी, मोटी इलायची और सौंठ, ये सारे बड़े मोटे मोटे मसाले होते हैं। तो ये एक्चुअली मेरे पास जो ग्राइंडर है ना जिससे मैं मसाला पीसती हूँ, वो मेरे पास छोटे साइज़ का है, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर प्रॉपर फिक्स नहीं होती। तो मैं पहले हमेशा करती हूँ, एक तो पावर भी इसमें ज़्यादा है फूड प्रोसेसर में, तो मैं एक दफ़ा क्या करती हूँ कि इसको फूड प्रोसेसर में ज़्यादा ज़्यादा मसाला डालकर तो मोटा मोटा पीस लेती हूँ। उसके बाद जब हम इसको अपनी छोटे मसाले वाले चॉपर में डाल के पीसते हैं ना तो बहुत आसानी से पीसा जाता है। ये देखें जी, इसमें डाला मैंने काफ़ी ज़्यादा डाल दिया और एक दफ़ा मैं इसको एक दो दफ़ा चला लूँगी तो उससे क्या होगा कि सारे जो बड़े बड़े मसाले हैं ना वो फिर छोटे पीसेस में आ जाते हैं। ये कोई इतना लंबा लेंथी काम नहीं होता, बल्कि इससे मुझे लगता है मेरा काम जल्दी हो जाता है, जल्दी आसानी से भी हो जाता है। इवन कि मैं छोटे छोटे तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो मेरे पास मसाला पीसने वाली है ना, अगर तक अक्सर गरम मसाला पीसने वाली जो होती हैं छोटी छोटी सी ही होती हैं मशीनें, तो उसमें बहुत टाइम लग जाता है पीसने में। ये देखें मैं इस तरह डाल दूँगी और मुझे फिर बहुत आसानी होती है कि मैं अपना गरम मसाला सारा पीस सकती हूँ। ये गरम मसाला की जो रेसिपी है ना, ये मेरे अम्मी अब्बू की रेसिपी है। मेरे अम्मी अब्बू के घर में भी गरम मसाला घर में पीसा जाता था और वही क्वांटिटी जो है वो ही मैंने अपने माइंड में रखी हुई है, वही तरीके से मैं अपने घर में गरम मसाला पीसती हूँ। कुकिंग तो सारी माएँ करती हैं, लेकिन मैंने बहुत सारी चीज़ें जो है ना अपने अब्बू जी से सीखी हैं और उनको भी कुकिंग का बहुत शौक़ था।
नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करते थे, एक्सपेरिमेंट करते रहते थे। तो मैं उनसे उनको काफ़ी उनसे क्लोज़ रही हूँ हमेशा से और उनकी हर चीज़ को मैं जल्दी पिक कर लेती थी और मैंने काफ़ी इंस्पायर होती थी उनकी चीज़ों से और मैंने बहुत कुछ उनसे सीखा है। और अक्सर वो माशाल्लाह मेरे अब्बू की क्या आदत है कि वो जब हम छोटे होते थे ना तो अम्मी को कहते थे कि आप बच्चियों का ख्याल रख लो। अगर कोई घर का काम करने वाला होता था, कोई कुकिंग करने वाली होती थी, कोई कोई स्पेशल अगर डिश बनाने वाली होती थी तो वो मेरे अब्बू अम्मी की बहुत हेल्प करते थे। और आपको मैं एक और बात बताऊँ, मुझे आज याद आ गया कि अक्सर जो ना नाश्ते में स्कूल जाते हुए पराठा आमलेट मेरे अब्बू के हाथ का बना हम लोग खा के जाते थे, वो बहुत टेस्टी बनाते थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस ऐसी व्लॉग बनाते बनाते मुझे मम्मा पापा भी याद आ गए, तो मैंने कहा ये बात मैं आपसे शेयर कर दूँ। और वैसे भी ये बहुत अच्छी आदत है, अच्छे प्यार करने वाले हस्बैंड जो होते हैं ना, केयरिंग हस्बैंड होते हैं, वो अपने वाइफ के साथ प्रॉपर काम घर में भी करवाते हैं। ये नहीं सोचते कि मैं बाहर से काम करके आया हूँ, थका हुआ आया हूँ और मैं घर के भी काम करूँ। घर के काम जब आप भी बीवी के साथ मिलके करते हो ना तो इससे प्यार बढ़ता है आप में। अगर आप पर टाइम एक्स्ट्रा देने के लिए नहीं है अपनी बीवी को, बच्चों को, तो जब आप बीवी आपकी कोई काम कर रही हो ना तो आप उसके साथ खड़े ही हो जाओ ना, तो ये भी उसका समझ लें टाइम देने वाली बात ही हो जाती है। तो मेरे अब्बू भी इसी तरह थे, अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत सारे कामों में मम्मा की हेल्प करते थे, तो हमने बहुत सारी चीज़ें जो है ना अपने डैड से ही सीखी हैं। व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इंस्टाग्राम का लिंक शेयर करें, इस पर भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलती हूँ, दुआ में याद रखिएगा। Thanks for watching, bye, love you guys.